तो दोस्तों, बड़े लंबे इंतजार के बाद finally bihar amin CBT exam date जारी कर दिया गया है। तो चलिए जानते हैं इनके एग्ज़ाम कब होंगे, इनके एडमिट कार्ड कब तक जारी किए जाएंगे एवं इनके एग्ज़ाम सेंटर कहाँ दिए जाएंगे। साथ ही इस वीडियो में जानने वाले हैं कि अब आगे आपको क्या-क्या पढ़ना है, सिलेक्शन के लिए कितने नंबर ज़रूरी होंगे एवं एग्जाम में निगेटिव मार्किंग होंगे या नहीं, सारी बातें इस वीडियो में जानने वाले हैं। इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो bihar amin का सीबीटी एग्जाम 10/8/2021 से 12/8/2021 तक, यानी कि 10 अगस्त से 12 अगस्त तक पटना के विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर तीन पालियों में आयोजित की जाएगी। इसके लिए एडमिट कार्ड आपको 31/7/2021 यानी कि 31 जुलाई से डाउनलोड कर सकेंगे। तो चलिए अब जानते हैं bihar amin के सीबीटी एग्जाम के लिए अब आपको क्या-क्या पढ़ना है, सिलेक्शन के लिए कितने नंबर लाने पड़ेंगे, निगेटिव मार्किंग है या नहीं। अगर exam pattern की बात करें तो कुल 75 प्रश्न होंगे 75 अंकों के लिए। प्रथम खंड में जीके, करंट अफेयर्स, साइंस एवं हिंदी के 50 प्रश्न होंगे 50 अंकों के लिए। द्वितीय खंड में गणित के 25 अंकों के लिए 25 प्रश्न होंगे और सभी प्रश्न आपके इंटरमीडिएट स्तरीय के होंगे और सभी प्रश्नों के लिए आपको एक अंक दिया जाएगा। परीक्षा में भाषा का माध्यम अंग्रेजी एवं हिंदी दोनों होगा। परीक्षा के लिए कुल 2 घंटे 15 मिनट का समय दिया जाएगा। अगर निगेटिव मार्किंग की बात करें तो निगेटिव मार्किंग के बारे में कोई भी सूचना नहीं दी गई है, यानी कि निगेटिव मार्किंग आपके नहीं रहने वाले हैं। वैसे भी जब आप एग्जाम में बैठिएगा वहाँ कंप्यूटर पर इंस्ट्रक्शन दिया रहता है, इंस्ट्रक्शन को आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, वहाँ सारी बातें क्लियर हो जाएगी। अगर बात करें सिलेक्शन के लिए कितने अंक लाने जरूरी होंगे तो जनरल से 50 से 55 के बीच अंक लाना जरूरी होगा। वहीं अदर कैटेगरी की बात करें तो अदर कैटेगरी से 40 से ऊपर ही आपको अंक लाने पड़ेंगे। वैसे टारगेट लेकर चलिए कि इस 50 में से 35 अंक लाना और इस 25 में से 25 अंक लाना, क्योंकि आप गणित में 25 में से 25 अंक ला सकते हैं, क्योंकि टाइम बहुत ही अधिक दिया गया है। तो सभी कैंडिडेट टारगेट लेकर चलिए कि हमें 60 अंक किसी भी हालत में लाना है। वैसे कट ऑफ इससे कम ही जाएगा। अगर बात करें मैथ में कहाँ कहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे तो नंबर सिस्टम से, टाइम एंड वर्क से, मेंसुरेशन से, रेशियो और प्रोपोर्शन से, जियोमेट्री से, एवरेज से, प्रॉफिट एंड लॉस से, परसेंटेज से, टाइम एंड डिस्टेंस से, सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट से। तो मैथ में इन सभी टॉपिक से आपके प्रश्न रहने वाले हैं। अगर बात करें जीके से कहाँ कहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे तो इंडियन हिस्ट्री से, इंडियन कल्चर से, फ्रीडम मूवमेंट ऑफ इंडिया से, Indian geography and natural resources से, इंडियन एग्रीकल्चर एंड इकोनॉमी से, history of Bihar, culture of Bihar, Bihar contribution in freedom movement of India, Bihar related geography and natural resources, Bihar related agriculture and economy, India natural resources, constitution and political system of India, origin and development of India's constitution and political system, Panchayati Raj, community development. तो जीके से इन सभी टॉपिक से आपके प्रश्न रहने वाले हैं। वहीं करंट अफेयर्स की बात करें तो करंट अफेयर्स से international events, national events, international national sports, sports personality, scientific development, इन सभी टॉपिक से करंट अफेयर्स से प्रश्न पूछे जाएंगे। वहीं जनरल साइंस की बात करें तो फिजिक्स से light, electricity, force and motion, work, energy, power, sound. वहीं केमिस्ट्री से आपका acid, base, salt, carbon and compound, atom and moleculars, structure of atom. Biology से आपका control and coordination, fundamental units of life, cell, उसके बाद डिजीज। अगर जनरल हिंदी की बात करें तो हिंदी से आपके हिंदी ग्रामर के प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें कि शब्द पद, क्रियाभेद, मिश्र संयुक्त वाक्य, वाक्यों का रूपांतरण, अलंकार, समास, स्वर संधि, मुहावरा, लोकोक्तियाँ, अशुद्ध वाक्य, इन सभी टॉपिक से हिंदी से प्रश्न पूछे जाएंगे। तो आप इन सभी टॉपिक को एक बार अच्छे से रिवाइज जरूर कर लीजिएगा। तो आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब तरफ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते हैं। चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।